सब्स्क्राइब कीजिए डिजी कोशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए दोस्तो आज का वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपका ऐसे मीवाई 9 का चाइना बीटारम को इंस्ट्रॉल कर सकते हैं बीना पीसी के दोस्तो यह tutorial only for Redmi Note 4 and Redmi Note 4X users के लिए है क्योंकि अभी दोस्तो only Redmi Note 4 and Redmi Note 4X के लिए ही Miuição 9 का चाइना विटारम अबेलेबल है तो दोस्तो चलिए आगे देखता है आप कैसे without any PC Mi conspirator Mam को कर रहा है सेम उसमें बीना डेटा लॉस के आप कैसे वापस भी आ सकते हैं उसके लिए भी मैं आपको प्रोपर सल्यूशन बता दूंगा प्लास चाइना वीटरॉम में आपको गोगल प्लेश्टोर नहीं मिलेगा तो आप कैसे गोगल प्लेश्टोर को भी इसी वीडियो में बता दूंगा so one video all solution तो नमस्ति दोस्तो मैं हूँ कोशिक तो चलिए वीडियो शुरू करते है तो दोस्तो सबसे पहले बीना PC के MIUI 9 चाइना बीटराओं को Redmi Note 4 या तो Redmi Note 4X में इंस्टल करने के लिए requirement के बारे में बता रहते है नमबर वान अपका phone में board loader unlock होना चाहिए नमबर तू आपका phone में TWRP custom recovery इंस्टल होना चाहिए और नमबर थ्री अबिसले आपको एक Redmi Note 4 या तो Redmi Note 4X चाहिए तो दोस्तो आगर आपका phone में bootloader unlocked नहीं है और TWRP custom recovery installed नहीं है तो वीडियो का description में चेक कीजिए आपको link मिल जाएगा मैं already वीडियो बनाया हूँ आप वो वीडियो देख सकते हैं अगर already bootloader unlocked है और TWRP custom recovery installed है तो आप ये वीडियो को आगे देखें तो दोस्तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दो फाइल का ज़रुवर पढ़ेगा और वो है lazyflasher.zip and miy9 7.7.28 चाइना वीडियो का फाइल आपको दोनों फाइल सी वीडियो का description में मिल जाएगा आप वो दोनों फाइल को डाउनलोड करके आपका फोन में internal memory में रख दीजिए और उसके बाद दोस्तो अभी आपका फोन को TWRP recovery mode पे open करना है तो दोस्तो उसके लिए आप फोन का power button and volume आप बटम को 10 second के लिए long press करके रखे तो आपका फोन में TWRP custom recovery project का screen आ जाएगा और दोस्तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी मेरा फोन TWRP custom recovery mode में on हो गया है अभी दोस्तो simply आपको जो करना है आप यहां से सबसे पहले backup option पे क्लिक कीजिए दिन पहले आपका फोन में current ROM का यानि जो ROM अभी आप यूज कर रहा है उसका एक backup बना लिजे यहाँ पे आप simply system, data, catch and boot यह चारो option को टिक कर दीजे जैनि यहाँ पे swipe to backup पे swipe कर दीजे तो यह अभी आपका current ROM का एक backup and restore point बना रहा है और यह मैं इसलिए recommend करता हूँ क्योंकि अगर installation में कुछ problem हो जाएगा या तो आप MIUI 9 का चायना वीट और आप बाद में use नहीं करना चाहेंगे तो आप restore point से जाकर आपका current ROM पे वापस आ सकते है और आपका कोई भी data loss नहीं होगा तो जरूर आप सबसे पहले backup must भी कर लिजिए उसके बाद दोस्तो बैक करके main skin पे आईए देन यहापे आप wipe option पे क्लिक कीजिए और यहापे advance wipe पे क्लिक कीजिए यह चार फाइल को select करके swipe to wipe कर दिजिए note that internal memory को select मत कीजिएगा नहीं तो internal memory का files पे delete हो जाएगा तो wipe करने के बाद आप back कीजिए तो यहापे दोस्तो आपको factory reset का option मिल जाएगा यहाँ से आप swipe to factory reset पे swipe कीजिए तो यह आपका system को एक बार restore कर देगा और उसके बाद फिर back करके main home skin पे आ जाएए देन यहापे आप आप अभी install option पे क्लिक कीजिए और अपने जो MIUI 9 का ROM फाइल को download करके इंटलने मेमोरी में रखा था उसको select कीजिए देन यहाँ से swipe to confirm flash पे swipe कर दीजिए तो आभी ही आपका phone में MIUI 9 का चाइना बीटरां इंस्टल हो रहा है यह 3-5 मिनिट का अंदर अंदर installation हो जाएगा तो install होने के बाद आप back करके lazyflasor.zip file को select कीजिए देन इसको भी आप इंस्टल करने के बाद आप यहाँ पे reboot system option का उपर क्लिक कीजिए देन इहाँ पे do not install पे क्लिक कीजिए तो अभी आपका phone automatically reboot हो जाएगा दोस्तों आप यहाँ पे थोड़ा सा time लगेगा थोड़ा ही दिर में जब यहाँ पे android booting का logo आ जाएगा तो इसका मतलब है आप successfully MIUI 9 चाइना विटराओं को successfully install कर चुका है अभी पास से 10 मिनिट का अंदर-अंदर MIUI 9 का setup skin आ जाएगा तो जैसी के आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ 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 इसको setup कर लेता हूँ तो दोस्तों मैं यहाँ पे setup कर लिया हूँ यहाँ दो default theme द देख सकते हैं यहाँ अभी MIUI 9 पे my device का नाम से एक option आ गया है यहाँ पे click करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी current MIUI version है MIUI 9 7.7.28 beta और android version है 7.0 android mogat और दोस्तों अगर आप यहाँ पे all specs option में click करेंगे तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं सारी information को दोस्तों यहाँ आपको एक बात बताना है यह जो my device का option MIUI 9 में नया आया है बहुत सारे लोग बोर रहा है यह एक नया option है सेटिंग में बट दोस्तों अगर आप अभी भी Redmi Note 4 में लास्ट चाइना बीटाराम 7.7.13 को इंस्टल करेंगे तो यह सेम स्टाइल का option आपको सेटिंग में मिल जाएगा MIUI MIUI 8 पे भी मैं 7.7.13 चाइना बीटाराम को इंस्टल किया था इसलिए मेरे को पता है तो दोस्तों यह MIUI 9 पे कोई नया चीज नहीं है यह MIUI 8 पे चाइना बीटाराम पर ही था अभी भी है आप चाइना बीटाराम में नहीं मिलेगा तो Google Play Store MIUI 9 का चाइना बीटाराम में इंस पर क्लिक कीजिए तो यह Google Play Store and others Google Play Store फ्रेम आपको डाउनलोड काना शुरू कर देगा और आपको एक एक करके सारे के सारे अप का इंस्टलेशन कॉन्फरम करने के लिए पॉप आप आएगा तो आप एक एक करके इंस्टल कर लीजिए तो दोस्तों फाइनली आप यहां पर भी देख सकते हैं अभी MIUI 9 का चाइना बीठाराम प्लास Google Play Store दोनों ही इंस्टल हो गया है आपको यहां पर PC का कोई जरुवत नहीं पड़ेगा और आपको कैसे बैक करके वापस आना है MIUI 8 पे जो आभी आप कारेंटली यूज़ कर रहा है वो भी मैं आपको बता दिया हू TWRP से आपने जो बैक आप करके रखा था उसको इंस्टल करनेंगे जैसी कि आप MIUI 9 को इंस्टल किया है तो आप वापस MIUI 8 पे आ जाएंगे और आपका कोई भी डेटा लॉश नहीं होगा तो दोस्तों आभी आपको कहा करना है वो तो आपको पता ही है तो चलिए वीडियो क